हेलो फ्रेंड्स हाइम कनिका कंसल वेल्कम टू माई योट्यूब चैनल हम लोग अपनी पाइजन की सीरीज कंटिन्यू कर रहे हैं जिसमें हम आज के अपने इस वीडियो लेक्चर में देखेंगे कि हम यह कैसे चेक कर सकते हैं कि कोई भी नंबर पैलेंड्रोम है या नहीं हम पहले अब पहले हम यह देखेंगे कि पैलेंड्रोम नंबर होता क्या है पैलेंड्रोम नंबर या पैलेंड्रोम स्ट्रिंग इसका मतलब यह होता है कि हम उस नंबर या उस स्ट्रिंग को आगे से देखें या पीछे से रीड करें हमें वह सेम मिलेगी जैसे कि 12321 हम इसे से पढ़े या पीछे से दोनों तरफ से यह सेम होगा ऐसी अगर हम किसे स्ट्रिंग की बात करते हैं लड़ से A B C B A आगे से पढ़ेंगे तो भी A B C B A है पीछे से पढ़ेंगे तो भी A B C B A है इट मीज़ खोई भी original number या string है हम उसे reverse कर दें और reverse भी हमें same वही original string या number मिले इट मीज़ वो number या string क्या हुआ palindrome number या string कहलाता है अब हम इसके logic इसके programming के बात करें हम कैसे चेक करेंगे कि कोई integer number या string palindrome है या नहीं हम क्या करेंगे इसका reverse find out करेंगे और reverse को original number से compare करेंगे कि वो दोने equal हैं या नहीं reverse के से find out करेंगे हम क्या करेंगे इसमें loop लगाएंगे while loop कि जब तक इसके length मीज़ अगर हमें कोई number दे रखाए या कोई string दे रखी है उसकी length जब तक zero से बड़ी हो हम क्या करेंगे modulus करेंगे वोई percentile निकालेंगे वो निकालने के बाल हम reverse एक variable लेंगे और उसमें reverse into 10 plus that digit करते रहेंगे और उस नंबर को छोटा बनाने पे लिए flow division करेंगे में अगर हम प्रोग्रामिंग करते हैं हम सबसे पहले क्या करेंगे user से कोई number input कराएंगे n equal to int input enter any number हमने input लिया हमने इंटीर में convert करा typecast करा अब हम क्या करेंगे इस original नंबर को एक temp नाम के variable में store कर लेंगे जिससे हमारा original नंबर manipulate नाव अब हमने एक reverse नाम का variable लिया और उसमें क्या करा 0 डाल दिया ठीक है अब हम क्या कहेंगे अब हम कहेंगे while temp greater than 0 में जब तक temp की value 0 से बड़ी है size उसका 0 से बड़ा है तब तक क्या हो temp equal to temp modulo 10 reverse equal to reverse into 10 plus digit यहाँ पे आएगा हमारा digit हमें जब दिजिट में store करना है क्योंकि हमें digit चाहिए इसलिए हमें किसमें store करना है digit में यहाँ प्याइगा डिजिट और फिर हम कर देंगे time equal to time यहाँ पर हमने यूज कर रहा है flow division flow division क्यों कर रहा है क्योंकि normal division करते है तो हमें float में भी value मिल सकती थी बट हमें integer में ही चाहिए थी तो flow division क्या करता है उस float उस decimal value का nearest अब हम क्या करेंगे स्लूप से भाल आके लिखेंगे is reverse equal to n तो क्या प्रेंट कर दे तो प्रेंट कर दे number is calendron number is palindrome चीक है वरना else में क्या जाएगा else में आ जाएगा कि सबसे पहले क्या करो मॉडिलो करो फिर उसके बाद डेजिट में store कराते चलो डेजिट को means reverse into 10 कर डेजिट करते जिससे कि आओ हमें reverse number मिलता रहे और time for time flow division 10 करते रहो तो जब यह loop जब तक चलेगा हमें क्या होगा हमें reverse number मिल जाएगा original का और इस reverse नंबर को जब हम original नंबर से compare करेंगे वह equal होगा तो हमें पता चल जाएगा पैलेंडूम है इक्वल नहीं हुआ तो वह कहलेगा यह पैलेंडूम नहीं है जैसे इसने का एंटर जैनी नंबर मैंने बोला 1 2 3 4 3 2 1 हम जब इसे रन करेंगे इसने का नंबर पैलेंडूम है क्योंकि अगर हम left से read करें तो भी 1 2 3 4 3 2 1 है और right से read करेंगे तो भी 1 2 3 4 3 2 1 है बट इस बार अगर हमने लिया लेट से यहां पर कुछ और नंबर कुछ भी random जो कि पैलेंडूम नहीं होगा जिसे कि 1 2 3 4 2 1 ले लिया लेट से मैंने अब यह नंबर पैलेंडूम नहीं है क् हम left साइड से read कर दो 1 2 3 4 आ रहा है जबकि right साइड से read करने पर 1 2 4 आ रहा है मिस फ्री नहीं है तो हम कहेंगे यह नंबर पैलेंडूम नहीं है तो इस तरीके से हम चेक कर सकते हैं कि जो भी user name कुछ कराये वह हमारे number पैलेंडूम है या नहीं है तो इस तरीके से करकर एम compare करके हम बता सकते हैं यह नंबर पेले रूम है यह नहीं I hope यह वाली चीज क्लियर हुई होगी so thanks for watching my video